जय हिंद students, welcome back again. This is Divyanshu Pandey. आज की इस क्लास में हम exercise AMPHEX के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि एक Tri-Services Exercise है। तो इसी के साथ शुरुआत करते हैं आज के इस सेशन की। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि डोमेस्टिकली भारत में हमारी सभी forces different different exercise conduct किया करती हैं और उनमें से सबसे बड़ी exercise रहती है आपकी AMPHEX exercise, जिसको हम amphibious exercise कहा करते हैं। और ये एक biennial Tri-Services Exercise है, जिसका मतलब होता है कि दो साल में एक बार कंडक्ट होती है और इसमें Indian Army, Indian Air Force और Indian Navy तीनों ही आपकी फोर्सेस, आर्म फोर्सेस पार्टिसिपेट किया करती हैं। इस बार की ये exercise 17 जनवरी से लेकर 22 जनवरी 23 तक ये exercise Andhra Pradesh के Kakinada में आपकी संपन्न की गई है। और इस आपके ज्वाइंट ऑपरेशन में हमारे तीनों ही फोर्सेस के amphibious warships, tanks, aircrafts ये सभी शामिल थे और सभी फोर्सेस ने एक साथ मिलकर आपके सभी डोमेन्स में कॉम्प्लेक्स एक्टिविटीज को किया और तीनों ही सेनाएं एक साथ मिलकर कैसे सभी चुनौतियों का सामना कर सकती हैं उस पर इस बार की exercise का फोकस रहा। AMPHEX is a type of a joint training of elements all the three services in various facets of amphibious operation to enhance interoperability and synergy. तो ये इसका मेन एम यही था कि हम अपने interoperability को और भी कैसे बढ़ा सकें, किसी भी डोमेन में तीनों ही फोर्सेस एक साथ इंटीग्रेटेड ऑपरेशन करके कैसे बेहतर साझेदारी निभा सकें। AMPHEX exercise में तीनों ही आपकी सेनाएं पार्टिसिपेट की हैं और फुल स्पेक्ट्रम का वॉरफेयर आपका इस बार कंडक्ट किया गया है। इस बार की exercise में ये सबसे बड़ी खास बात रही कि MARCOS कमांडो, जिनको हम Marine Commandos कहते हैं, उन्होंने पार्टिसिपेट किया। Indian Navy की तरफ से amphibious ships, जिसमें large platform dock, landing ship tanks, landing crafts, destroyers, helicopters, ये सभी Indian Navy की तरफ से इस बार के exercise में Andhra Pradesh Kakinada में शामिल हुए थे। वहीं इंडियन एयरफोर्स की बात कर ले और आर्मी की, तो Indian Army की तरफ से एक बटालियन जिसमें लगभग 900 आपके सोल्जर्स होते हैं, तो 900 ट्रूप्स का एक कंटिंजेंट इस exercise में पार्टिसिपेट किया, जिसमें आपके Special Forces शामिल थे Indian Army के, Artillery और Armoured व्हीकल भी Indian Army की तरफ से ले आया गया था। वहीं इंडियन एयरफोर्स ने अपने फाइटर aircraft Jaguar को लेकर इस exercise में पार्टिसिपेट किया। ये आप Jaguar देख पा रहे हैं। और जो हमारा मिलिट्री ट्रांसपोर्ट aircraft है C 130 J, उसको भी इंडियन एयरफोर्स ने इस exercise में उतारा था। तो एक बेहतरीन तरीके से इस exercise को फाइव डे में कंडक्ट किया गया और ये दिखाता है कि भारतीय सेनाएँ एक साथ मिलकर भारत की सामुद्रिक सीमा की सुरक्षा करने के लिए पूरी तरीके से प्रतिबद्ध हैं। आप सभी defence aspirant SSBCrackExams के इंटरव्यू ऑनलाइन कोर्स और रिटन कोर्सेज में शामिल होकर अपनी तैयारी बेहतर कर सकते हैं। सभी कोर्सेज के bundles, live classes, test series available है और आप कोर्सेज में इनरोल होने से पहले इस वॉरियर टेन का यूज करें, जिससे कि आपको टेन परसेंट का फ्लैट डिस्काउंट हमारे सभी कोर्सेज में मिलता जाए। जय हिंद एंड बेस्ट ऑफ लक।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।